मैं बामरलाल असिस्टेंट प्रोफेसर गवर्मेंट कोलेज जुन जुनू आज अपन चर्चा करेंगे विकॉम पार्ट फरस्ट के पेपर फरस्ट कोर्पोरेट एंड फाइनिशल अकाउंट के विशे में तो देख्ये पिछले वीडियो में अपन ने चर्चा की थी कि लेखंकन एक भ्यॉप साई की भासा होती है तो इसमें व्यव्योम साई के जो सूचना के लिए बहुत से जो परख्सकार होते हैं जो अपना हीत रखते हैं बहुत से ष्मोन कोलास होते हैं में creditors है equity share order से हैं diventure से हैं creditors है government है employee है यदि कोई संस्ता अपनी स्वेम के पिछले वर्सों के तुलना करना चाहती है या उनका विशलेशन करना चाहती है या किसी उसी व्यवसाय में लगी वही किसी दूसरे संस्ता से अपने तुलना करना चाहती है तो उसके लिए आवशक होगा कि व्यवसाय किसे समदेद जो information है जो सूचनाए है उनके लिए बहुत आवशक होगा और ये सूचना उपयोगी तभी मानी जाएगी कि जब उसमें जो व्यवसाय के अंदर जो सूचनाए है जो सूचनाए है जो लेखा किया गया है उन लेखांकन के कारे में एक रुपता होगी इस प्रकार से लेखांकन जो कारे किया जाता है उसमें एक रुपता तभी संभव है कि जब इसमें कुछ प्रतिबातित लेखंकन सिद्धोंत्तु का उपयोग किया जाए तो इसके समन्द में पूर की वीडियो में भी मैंने आपको बताया था कि इटली के एक प्रशिद जो विद्वान प्रोफेसर लुकास जो पेशियोली उन्होंने 171449 में अकाउंटिंग के प्रिंशिपल्स का प्रतिपादन क किया था यह जो अकाउंटिंग के प्रिंशिपल्स हैं वो समय समय पर बदलते रहे हैं और आगे के वर्सों में भी इन में बदला होता रहेगा इसी प्रकार विविन विद्वानों ने इनके प्रोफेसर स्मित एसबर्ण प्रोफेसर और एन अन्थोनी इन्होंने accounting के जो principle से उनका प्रति पादन किया है इसी प्रकार कुछ ऐसी संस्ताइं भी हैं कि जिनोंने accounting के जो principle से उनका प्रति पादन किया है जैसा कि AICPA American Institute of Certified American Institute of Certified Public Accountant यह भी एक संस्ता है जिनोंने accounting के जो principle से उनका प्रति पादन किया ठीक उसी प्रकार American Accounting Principal Board इनोंने भी लेखांकन के समद्ध में अपने उप्युक्त सिदानतों का प्रति पादन किया ठीक इसी प्रकार अपने भारत देश में भी एक संस्ता हुई है जो है accounting Indian accounting standard Indian accounting standard ठीक international level पर भी एक संस्ता है जो international accounting standard है जिनोंने समय समय पर accounting के जो principle है उनका प्रति पादन किया है तो देखिए accounting जो principles है उसके बारे में यही बताया गया है कि सिध्धन्त जैसा कि अपन को एक अच्छे जीवन जीने के लिए अच्छे सिध्धन्तों की आवशक्ता होती है ठीक उसी प्रकार accounting कारिये में एक रूपता लाने के लिए अच्छे सिध्धन्तों की आवशक्ता होती है सिध्धन्त कहते किशे हैं सिद्धान्त के लिए प्रमुक रूप से यही देखा जाता है कि जो बातें सारभूत रूप से जी सत्य होती है उसे ही सिद्धान्त कहा जाता है इसके लिए किसी प्रमाण के आवसकता नहीं होती है और थार्प इनको किसी प्रमाण के दुवारा इनको सिद्ध नहीं किया जा सकता तो ठीक इसी प्रकार अपन आगे बढ़ते हैं कि accounting principles तो देखिए accounting principles हैं वो प्रोफेसर आर एन एन्थोनी ने इसके बारे में 10 accounting principles बताए इसी प्रकार ऑक्सफार्ड जो डिक्सिनेरी है उसमें accounting principles अर्थार्थ 14 जो principles है उनको इसमें बतलाया गया है तो एके करके अपन इसमें अध्यान करते हैं तो देखिए सबसे पहले अपन लेंगे हाँ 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 है सेपरेट एंटाइटी पर्थक अस्तित्व की अवधार्णा तो देखिए पर्थक अस्तित्व की अवधार्णे में यही बताया गया है कि एक व्यावसाई एक व्यावसाई का अस्तित्व है उसके व्यावसाई से बिल्कुल पर्थक माना जाता है अठा अर्थ एक जो व्यावसाई होता है जब व्यावसाई में पूंजी लगाता है तो उसी स्तित्व के अंदर उसे व्यावसाई के लिए वह लेंदार माना जाता है जैसा कि उधा होगा एक वैधनिग कत्री में वैक्ति है वित्भान के द्वारा निर्मित वैक्ति है आप समपतिनी में के रूप में लिखा जाएगा ठीक उसी प्रकार जिसे वैक्ति की जोित होगी उस में पक्स में वो किसा की रूप में लिखा जाएगा ए exposed घृक क्या स्वेम व्यावसाई का स्थित्व उसके माली का स्थित्व उसके व्यावसाई के स्थित्व से बिल्कुल पर्थक माना जाता है और यही इसी अवधार्णा को मानते हुए लेखंकन में लेखा किया जाता है इसलिए यह सेपरेट एंटाइटी पर्थक अस्थित्व की अवधा सिंपल है कॉंसेप्ट है वह है कि डिवल एस्पेक्ट कॉंसेप्ट मनी मेजर रिवल एस्वेल क्योंदा रिवल, प्रफ एस तक्योंदा चॉंसर्ट गई कंसर्ण प्रफ घंसर्ट कॉस्ट कंसेप्ट तो देखिए पहले अपन जो मैंने चार जो अवधाने पांच अवधाने लिखी हैं उसमें सेकंड जो अवधान है डूल एस्पेक्ट कंसेप्ट अर्थार्थ द्वेत पक्स की अवधाना इसको दो रूप में आप समझेंगे कि प्रतेक जो व्यभार होता है जो ट्रांजेक्शन होता है अर्थार्थ जो लेंदेन होता है उस लेंदेन से दो प्रकार के खाते प्रभाईट होते हैं जिसमें एक संपती से समधित और दूसरा दाइत्वे पक्स से समधित इसको इस प्रकार भी आप समझ सकते हैं कि एक खाता डेबिट और दूसरा ख बाटा गया इसको एक तो ओनर्स एक्विटी और एक एक्स्टरनल एक्स्टरनल जो भी लाइबिटी है उसको समलित किया जाएगा तो ड्यूवल जो एसप्ट जो पॉंसेप्ट है उसमें मुख्यरूप सी यही बात बताएगी है कि लेंदेन से केवल दो जगे प्रभाव होग एक्विट पर और दूसरा पर इसमें जो दूसरी मनेता बताएगी विस प्रकाशी बताएगी हूं कि छो यूविक यह इतिक प्रूंक्रिय थिएं उन पर इसके स्वामी का यह लेंद़ास होते हैं अर्थार्थ सभलूपिए होती है वह संपती एक तो जो होती हैं एक तो जो उसके जो मालिक होते हैं मालिक के द्वारा विनुजित पूंजे से हो सकती है या फिर बहरी जो दाइत्व हैं लोन के माद्देम से जो रकम प्राप्त भी उसके माद्देम से हो सकती है तो इसके लिए यही बताया गया है कि यदि किसी संपती में यदि वर्दी होगी तो निश्य तरोप से उसके दाओं में वर्दी होगी अर्थार्थ या तो पूंजी में वर्दी होगी या एक्ष्टनल एक्विटी में वर्दी होगी निश्य तरोप्षी होगी ठीक इसी का विपरित यदि उसी संपती में किसी प्रकार क कमी आती है तो कमी आएगी तो दूसरे पक्स अर्थार्थ उसके या तो पुनिय में कमी होगी या निश्य तुरूप से जो लाइबटी है उसमें निश्य तुरूप से कमी आएगी थार अपन लेती हैni burgy बेसर में औल सर्फ है देखिए यह जो आधारणा है वो इस प्रकार की है कीठेल का ओंओ नी डिनों का किया जाएगा कि जिनका युद्ल अधुर्ट ने इस प्रकार के होते हैं कि जो व्यवसाय के लिए बहुत ही महत्पुण होते हैं लेकिन ये महत्पुण होते वह भी अपनें आकाउंटिंग में उनको प्रदर्शित नहीं किया जाता है क्योंकि उनका जो money measurement है वो नहीं किया जाता है जैसे कि एक व्यवसाय में बहुत अनवभ colligy प्रबंदक है यदि उस प्रबंदक की जगह कि दूसरे कम अनुभवी प्रबंदक को यदि काम में ले लिया जाता है उसकी नियुक्ति कर दी जाती है तो निशीत रूप से इसके लाव उपर प्रभाव पड़ेगा पहले जो प्रबंदक था बहुत इफिसेंट वरकर था उस कि वरिश्पत कम कूशल है तो निशीत रूप से लाव उपर प्रभाव पड़ेगा अर्था तलाब कम होंगे तो इस इस्तिति के अंदर इस इस्तिति का मेजरमेंट करने के लिए अपने लेखांकन में किशी प्रकार का लेखा नहीं किया जाएगा तो इसलिए इसमें केव गोइं कंसंद कोसेट तो देखिए g original concerned concept है उसमें यही बताया गया है कि एक व्यवशाव अनिसी तक चलता रहेगा हो सकता है कि आने वाले दिनों में उसको व्यवसाव को बदलना भी पड़ सकता है या कोई भी परकार य्मिस हैपनिंग भी हो सकती है जैसा कि अपन विभार में देखते हैं कि कोई पुराना व्यवसाय चल रहा है तो उसके परश्यात उसके जो वनसेज हैं उस व्यवसाय को आगे सागे बढ़ाते रहते हैं लेकिन माननेता में यही बताया गया है कि व्यवसाय अनिशित काल तक चलता रहे गा और यह मानते भी इसमें लेखा किया जाएगा एक है कोश्ट कंसर्प्ट लागत की अवधाना ये इसको इस्टोरिकल कोश्ट कंसर्प्ट भी कहते हैं इस अवधाना में ये बताया गया है कि लेखा करते समय केवल जो भी संपती होगी उसको क्रेमुल्य पर अर्थार्थ उसको लागत मुल्य के उपर लेखा पुस्तकों मे उसको परदर्शित किया जाएगा जैसे कि किसी कमपनी ने पांच लाक रुपे की आज से दस साल पर ले यह दिकोई संपती खरी दी है, कोई मशेंदुरी खरीदी है तो 50 साल format अरथार्थ इस साल की विप्तिय वर्से उसमें तो उसको दिखायE का तो उसको मूल लागत पर भी दिखाये जाएगा और पांचलाख में उसको दिखाये जाएगा यह एक अलक्ति है कि उस नव्हें जो डेपेशे STEP!", तो लेकिन उसको मूल लागत पर ही दिखाया जाएगा यह एक लेखंकन की सबसे बड़ी कमजोरी है कि जिसमें जो जिस समय पर इस मशीन को या इस प्लांटेंड मशीनरी को या इस समपती को जो क्रे किया गया है उसी मुल्य पर अकाउंट्स में इसको परदर्शित किया जाता है झालब मशीनरी को जो को जो जो जाता है।